हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू कुक विट नीशा चैनल आज हम बनाने वाले हैं खजूर अंजीर रोल तो इसके लिए मैंने लिया है खजूर वन बाउल अंजीर लिया है उससे आधा दोनों को मैंने भीगो के रख दिया है अभी हमें इसे तीन घंटे के लिए छोड़ देना है ताकि यह सॉफ्ट हो जाए बाद में हम सारी प्रोसेस करेंगे यह हमने भीगो के रख दिये थे तीन घंटे हो गए है अब हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे अब हम अंजिर को पीस लेंगे अब हम इसे करना है कि में फ्राइब हमें इसमें डालना है दो टबल स्पूल की अवह हम इसमेंत्ति कुछू मैं रिसागके जृत एली अगए हम.. करेंग हम भीजक झाई ऑ्रूरता करें를 वालना है अब हम इसमें डाल देंगे हमारा अंची दोनों को अच्छे से भूमना है लो फ्लेम कर अच्छे से मिक्स करना है कर दो अच्छे में और अच्छे सबस्यें छायी यहां है आजा है क्या कर दोनी से ठंडा होने के लिए रहा हमें परीज़ कुए है हमें रोल में फरने के लिए बनाने ये फिलिंग्स तो उसके लिए मैंने ये बारिक चॉप्ड अंचीर लिया है अब हमें इसमें डालना है काचु का पेस्ट इसमें हम डालेंगे थोड़ी बादाम की पेस्ट थोड़े से पिस्ता अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है यह हमारी रीच वाली फिलिंग्स तयार है यह जो खसकस है पूपी सीट्स इसे हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे यह जो खसकस है यह बहार से हमारे खचुर रोल को खचुर अंजिर रोल को रीच बनाएंगे मैं तूब करने है करता विलिंग्स का यह जो घंग्स तक रेंके रीच यह जो खचुर राहिए दिलिंग्स मत्स का बनाएंगे इसे पेपकर देग ये माले रेडिये अब हम जो यह बच्चा हुआ फीलिम है इससे स्विंकल कर देंगे थोड़े से पिस्ता और हमारी पॉपी सीट्स अब हमें इस रोल को इसमें इससे रोल कर देना है इसका छो लुक है बहुत ही ज्यादा रीच आगा है अब हमें इसे सिल्वर फॉल्म में सेट होने करीए रख देना है अब हमें इससे सेट होने के लिए रख देना है तिन से चार घंदे अब हमें इससे सिल्वर और लुप आगा है आगा है अब हमें इससे सिल्वर अब है आगा है यहाई आगा है झाल झाल यह हमारे रोल रेड़ी है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करो शेर करो चैनल को सब्सक्राइब करो थेंक यू